उधर महराष्ट के कोलापूर में भी तेज बारिश हो रही है और भारी बारिश की वजह से पंचुगंगा नदी उफान पर है बारिश की वजह से नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है राधानगी डाम के दरवाजे खोल दिये गए हैं डैम से लगे गाउं में एलर्ट जारी कर दिया गया है तो बारिश की वजह से पंचुगंगा नदी उफान पर है तो उधर राधानगी डाम में भी लगातार पानी का रस्तर बढ़ रहा है जिसकी वजह से डाम के दरवाजे खोल दिये गए हैं और सबसे बड़ी बात ये कि अगर डैम के दरवाजे खोल दिये जाते हैं तो पानी इस रफ्तार से आसपास के इलाकों की और रुख करता है कि वहां बार जैसे हालाद बन जाते हैं आशिश सिंग हमारे सयोगी जुड़ गए हैं जाधा जानकारी के साथ आशिश राधानगरी डैम के दरवाजे खोल दिये गए कौन-कौन से इलाकों में अब बार का संकट मन रहा है जी मुख्य रोग से देखा जाए तो राधानगरी डैम का पानी है वो सीधे सीधे उतरते हुए बंच गंगा नदी में मिला है और सबसे बड़ी बात यही है कि इसकी चपेट में आने से शिरोली गाउं, शिरोल, जिकली गाउं और ऐसे आसपास के कई इलाके जो है वो पूरी तरह से प्रभावित हुए है, शिरोल के जो है, खुरुंदवार और इसके अलावा, आरजुनवार जैसे कई इलाके प्रभावित हुए है वहाँ पर प्रशाशन इसको चिता हुआ है, लोगों को ठानी लोग जो है, उन्हें निकाला जा रहा है और सुरक्षी जगहों पर पहुचाया जा रहा है और वो अब लोगों को सुरक्षी जगहों पर पहुचाने में जुटी हुई है, लेकिन अभी भी बार के आलाद बने हुए है पंस गंगा नदी में जो है, पानी कास्ता बढ़ने की वज़े से कही न कहीं, जो है, कासुत गंभीर बनी हुई है इसके अलावा यहीं पंस गंगा नदी आगे जाकर कितना नदी से बिल्टी है, जहां पर जो संगा मस्कल है, वहां पर भी कही न कहीं, जो है, बार की सिती बनी हुई है, जिसकी वज़े से समस्क्राइन लोगों की बढ़ी हुई है चली शुक्रियाशिश स्तमान चानकारी के लिए, उदर मदरविदेश के बैतूल में करीब पांच घंटे तक लगातार हुई मुस्लाधार बारिश से कई इलाकों में बाड़ आ गई है, इलाकी की प्रमुक देनवा नदी में बाड़ आने से 6 से जादा गाओं में पानी भ बाहाव के बीच बेहता चला गया, दोपहर बात बारिश ठंबने से हाला की नग्यों का जो जलस पर है वो थोड़ा सा कम हुआ, और बार से लोगों को रहात में लेकिन जिला प्रशासन ने इलाके की सभी करमचारियों को अलर्ट पर रहने की हिदाय दी है, यानि आश्रंक के मद्दे नजर सभी करमचारियों को प्रशासन की तरफ से कहा गया है, कि वो हर इस्तिती से निपटने के लिए तयार है, बेरहाल तस्वीर हम आपको दिखा रहे है, मद्व परदेश के बैतूल की पानी किस कदर अपना कहर बरपा रहा है, बारिश और बारिश की वजह से चारो तरफ पानी ही पानी, इस पानी में पानी का एक टैंकर बहता चला गया, एक बार फिर से इन तस्वीरों को गौर से देखिए, क्योंकि कुछ घंटे की बारिश में यहां हालात इसकदर बिगड़े, चारो तरफ पानी ही पानी और पानी के बीच ये पानी का टैंकर ब